प्यार तो सभी करते हैं, पर वो एक तरफा हो सकती है और दो तरफ से भी हो सकता है। पर अगर आप एक तरफा प्यार करते हैं और आप चाहते हैं कि आप जिसको मोहब्बत करते हैं वो भी आपको मोहब्बत करने लगे, तो आज ये टोटका मैं एक ऐसा एक पावरफुल vashikaran totka बताऊंगी जिसको कर देने से सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर वो औरत या लड़की आपके लिए दीवानी हो जाएगी और आपके लिए बेचैन होने लगेगी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Hindiwale Solution में। सिर्फ दो लौंग को लाकर आप किसी भी औरत या लड़के को अपने वश में कर पाएंगे। देखिए, हमने कुछ भी विशेष सामग्री यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, सिर्फ दो फूल वाला लौंग, एक प्लेन पेपर और ब्लैक कलर का मार्कर हो, पेन हो, आप ला सकते हैं। और देखिए, इसी चीज़ों से आप किसी भी औरत या लड़की को अपनी तरफ आकर्षित कर पाएंगे। सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर वो औरत या लड़की आपको मोहब्बत करने लगेगी, आपके लिए तड़पने लगेगी। और आप अगर चाहते हैं कि वो औरत या लड़की सिर्फ आप ही के बात माने, यानी कि अगर आपके मन में कुछ भी इच्छा है उससे हासिल करना, ठीक है, मान लीजिए आप चाहते हैं कि वो आपके साथ समय बिताए, आपके साथ टाइम स्पेंड करे और वक्त गुजारे, तो ये सब चीज़ पॉसिबल है। ये टोटका कर देने से वो आपकी तरफ आकर्षित होने लगेगी और वो हमेशा चाहेगी कि वो कैसे आपके साथ समय बिताए, उसको बहाना होगा ढूंढना, मतलब वो आपके लिए तड़प उठेगी। तो देखिए, ये जो टोटका है बहुत ही आसान है पर बहुत ही पावरफुल है, कोई भी कर सकता है। और जिस किसी ने भी ये टोटका आज तक किया है उसको रिजल्ट मिला है, गारंटी रिजल्ट मिला है। अब देखिए आपको क्या करना है, सबसे पहले इस कागज़ के ऊपर एक छोटा सा यंत्र बना देना है। देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा जगह छोड़ना है और यहाँ पे आपको ये छः घर वाला बॉक्स बनाना है। देखिए ऊपर तीन, नीचे तीन, छः घर हो गए। और यहाँ पे आपको वश लिखना है, यहाँ पे मम लिखना है और यहाँ पे क्लिंग लिखना है। अब देखिए नीचे आपको ये दोनों घर ऐसे छोड़ देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लिखना है अपना नाम। मान लीजिए आपका नाम है दीपक। अब आपको क्या करना है, इस तरफ उस औरत या लड़की का नाम लिखना है जिसके लिए आप ये vashikaran वजीफ़ा कर रहे हैं। और नीचे उसका डेट ऑफ बर्थ, मान लीजिए उसका डेट ऑफ बर्थ है, आ, ये डेट ऑफ बर्थ है ट्वेंटी नाइन नाइनटीन नाइन्टी सिक्स। अब आपको क्या करना है, नीचे एक vashikaran mantra मैं बताऊंगी, वो चीज़ आपको लिख देना है। देखिए ये मंत्र बहुत ही पावरफुल है। ये इसको आप अगर किसी भी औरत या लड़की के लिए जाप करेंगे तो वो आपके ओर आकर्षित हो जाएगी और हमेशा के लिए वो दीवानी हो जाएगी।
देखिए यहाँ पे हमने मंत्र को लिखना है, ओम अमुकी वशम कुरु कुरु आकर्षणम स्वाहा। अब आपको क्या करना है, देखिए इस मंत्र को तो आपको उच्चारण करना है और उच्चारण करते समय आपको इस तरह लौंग को घिसना है और घिसते घिसते ही आपको उच्चारण करना है, ओम अमुकी वशम कुरु कुरु आकर्षणम स्वाहा। अमुकी की जगह पे आपको उस औरत या लड़के का नाम लेना है जिसके लिए ये टोटका आप कर रहे हैं। इस मंत्र का सिर्फ 21 बार आपको उच्चारण कर देना है। फिर आपको क्या करना है, देखिए इन दोनों लौंग का दो ये सिर है, इसके इसको आपको यंत्र के ऊपर डाल देना है। देखिए ये जो दोनों खाली जगह है इसके ऊपर डालना है। फिर इन दोनों लौंग को आपको अपने पास रखना है और फिर इस कागज़ को क्या करना है, देखिए आपको इस तरह से मोड़ना है और इसको लेके अपने आंगन में या फिर बगीचे में थोड़ा सा मिट्टी खोद कर दफनाना है। बस इतना कर दीजिए, पल भर में vashikaran होगा, वो औरत या लड़की आपके लिए तड़प उठेगी। याद रखिए इस टोटके को आप मंगलवार या फिर शुक्रवार के दिन कर सकते हैं। जो वक्त है वो है दिन के 3 से लेकर रात के 8 बजे के अंदर।